हमारी ज़िंदगी में रोज़ाना ऐसे बहुत सारे वाक़यात पेश आते हैं जो हमारे कंट्रोल में नहीं होते हैं। हम जानबूझकर उन्हें नहीं करते हैं। हम अक्सर देखते हैं कि जैसे छींकते वक्त हमारी आंखें बंद हो जाती हैं, ये हम जानबूझकर नहीं करते हैं, ये हम चाहें भी तो इसे रोक नहीं सकते हैं। आंखें खुली रखकर छींकना तकरीबन नामुमकिन है। कोई हमारी आंखों के सामने हाथ लहराता है तो हमारी पलकें झपक जाती हैं। कोई बच्चा जब रोता है उसकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं। अगर हम अंधेरे में बैठे हैं और कोई हमारी आंखों पर अचानक टॉर्च की रोशनी डाल दे तो हमारी आंखें बंद हो जाएंगी। ये जो खुद ब खुद होता है इसे हम Reflex Action या गैर शऊरी फ़ेल कहते हैं। क्या है ये Reflex Action? ये एक इंतहाई तेज़ तरीन अमल है जो खुद ब खुद होता है और अक्सर ये माहौल में होने वाली किसी भी तब्दीली, अंदरूनी या बैरूनी तब्दीली के रिएक्शन में, उसके जवाब में, उसके रद्द-अमल में ये पेश आता है। इस अमल को हम लोग कहते हैं Reflex Action. अगर अचानक हमारा हाथ किसी गर्म चीज़ पर पड़ जाता है तो हम फ़ौरन हाथ हटा लेते हैं। चलते चलते अचानक अगर हमारे पाँव में ठोकर लग जाती है तो हम फ़ौरन अपने पाँव को उठा लेते हैं। अगर हमारे सामने कोई बहुत चटपटी और टेस्टी चीज़ कोई खाता है तो ना चाहते हुए भी हमारे मुंह में पानी भर आता है। अगर कोई अचानक हमारे चेहरे के सामने तेज़ी से हाथ लहराता है तो हमारी पलकें झपक जाती हैं। Reflex Action की दो किस्में होती हैं। पहला है इनबॉर्न या अनकंडीशनड Reflex Action. Urdu में इसे पैदाइशी या गैर मशरूत Reflex Action कहा जाता है। Reflex Action की दूसरी किस्म है एक्वायर्ड या कंडीशनड Reflex Action. Urdu में हम इसे हासिल करदा या मशरूत Reflex Action कहेंगे।
इनबॉर्न या अनकंडीशनड Reflex Action, ये वो रिफ्लेक्स है जो किसी बच्चे में पैदाइश के वक्त से ही पाया जाता है और ये वो कहीं से सीखता नहीं है। मिसाल के तौर पर खाने की चीज़ देखकर मुंह में पानी भर आना, घुटने की हड्डी के नीचे ज़रब लगाने से पैर का हरकत करना, आंखों के सामने किसी साए के आने से पलकों का झपक जाना, सांस की नली में धुआं या कुछ और दाखिल हो जाने से खांसी का आना, नौज़ायदा बच्चे का अंगूठा चूसना और अपनी माँ का दूध पीना, ये सारे के सारे Reflex Action पैदाइशी तौर पर बच्चे में मौजूद होते हैं। इन्हें सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इन्हीं को हम इनबॉर्न या अनकंडीशनड Reflex Action कहते हैं। इन्हें इनेट Reflex Action भी कहा जाता है। एक्वायर्ड या कंडीशनड Reflex Action,
ये वो रिफ्लेक्स है जो जानदार किसी ट्रेनिंग या किसी स्टिमुलस से बार बार साबका पड़ने की वजह से तजर्बे के ज़रिए हासिल करता है, सीखता है। ये रिफ्लेक्स बचपन से पैदाइशी तौर पर नहीं होता है। इस तरह की Reflex Action को हम लोग कंडीशन रिफ्लेक्स या लर्नेड रिफ्लेक्स या एक्वायर्ड रिफ्लेक्स कहते हैं।
អូយឆ្ងាញ់ មែនទែនបាទ វ៉ា
जैसे इमली को देखकर मुंह में पानी भराना, ये एक कंडीशनड रिफ्लेक्स है,
វ៉ាមកជូ អានេះគឺអំពិលបាទអំពិលស្រស់ វ៉ា
क्योंकि हमें इमली के जायके का तजर्बा बहुत पहले से हो चुका होता है और हमें मालूम है कि इमली बहुत खट्टी होती है, बहुत टेस्टी होती है, इसीलिए उसका नाम सुनते ही हमारे मुंह में पानी भर आता है।
គ្រាប់។
अगर एक आदमी जिसने अपनी ज़िंदगी में कभी इमली नहीं चखी हो, उस पर इमली का कोई असर नहीं होगा। उसके सामने बैठकर चाहे जितनी भी इमली खाई जाए उसे कुछ नहीं होगा। इस सिलसिले में रूसी साइंसदां आइवान पावलोव ने अपने कुत्ते को लेकर एक बहुत दिलचस्प तजर्बा किया। हम जानते हैं कि कुत्ते के सामने जब कोई खाने की चीज़ आती है तो कुत्ता दुम हिलाने लगता है और उसके मुंह से राल टपकने लगती है। लेकिन दूसरी तरफ अगर किसी कुत्ते के सामने हम घंटी बजाते हैं तो कुत्ते पर कोई असर नहीं होता है, क्योंकि कुत्ते को घंटी से कोई मतलब नहीं होता है। वो सिर्फ खाने की चीज़ को देखकर ही दुम हिला सकता है और राल टपका सकता है। पावलोव का तजर्बा।
अपने तजर्बे के दौरान पैवलोव ने देखा कि जब वो अपने कुत्ते के सामने खाना लेकर जाता है तो कुत्ता उसे देखकर दुम हिलाने लगता है और कुत्ते के मुंह से राल टपकने लगती है। पैवलोव जब कुत्ते के सामने घंटी बजाता है तो कुत्ते पर कोई असर नहीं होता है, कुत्ता उसे खामोशी से देखता रहता है। अब पैवलोव ने क्या किया कि वो रोजाना खाना देने से पहले घंटी बजाता था, उसके बाद खाना देता था। यह अमल काफी दिनों तक चलता रहा। आहिस्ता आहिस्ता कुत्ते के जहन में ये बात बैठ गई कि जब घंटी बजती है तो खाना मिलता है। और उसके बाद हालत ये हो गई कि पैवलोव जब भी घंटी बजाता था कुत्ता दुम हिलाने लगता था और कुत्ते के मुंह से राल टपकने लगती थी। दरअसल ये एक्वायर्ड Reflex Action या कंडीशन्ड Reflex Action है, यानी कुत्ते ने ये बात एक ट्रेनिंग के ज़रिए सीखी। जब उसे ट्रेनिंग मिली कि घंटी बजने के बाद खाना मिलता है तो ये बात उसके दिमाग में बैठ गई और ये रिफ्लेक्स उसके अंदर पैदा हो गया और जब भी घंटी सुनता था वो दुम हिलाने लगता था। रोज़ाना ज़िंदगी में Reflex Action की अहमियत। पलकें झपकाना। हम लोग एक मिनट में तकरीबन पंद्रह बार अपनी पलकें झपकाते हैं। ये एक नीम खुद इख्तियारी अमल है। ये अमल आंखों की हिफाजत के लिए बहुत ज़रूरी है। इसकी वजह से आंसू आंखों की सतह पर फैलते हैं और आंखों से गर्दो गुबार और जरासीम धुल जाते हैं। ये आंखों के लिए एक क्लीनिंग प्रोसेस है। खांसना। सांस की नली की अंदरूनी सतह की एपिथेलियम बाफ्त में मौजूद हिस्सी खलिए, जिन्हें हम कफ रिसेप्टर्स कहते हैं, ये नली में किसी भी बैरूनी शय या बलगम वगैरह को जैसे ही महसूस करते हैं, नतीजे में कफ रिफ्लेक्स पैदा होता है और हमें जोर की खांसी आती है, जिसके जिसका मकसद सांस की नली में मौजूद बैरूनी शय को हवा की मदद से धक्का देकर बाहर निकालना होता है और इस तरह ये हमारे लिए बेहद ज़रूरी अमल है।
छींकना। छींकना एक हिफाजती Reflex Action है और ज़ुकाम की सबसे वाज़ेह अलामत भी है। नाक में किसी भी बैरूनी शय के दाखिले की सूरत में फेफड़ों से हवा की खासी मकदार को नाक और मुंह से नहायत तेज़ रफ्तारी से झटके के साथ निकालने के अमल को हम छींक कहते हैं। इस अमल की बदौलत नाक में दाखिल होने वाली शय फ़ौरन बाहर निकल जाती है। इस तरह ये हमारे लिए एक बहुत ज़रूरी अमल है।
और अब हम एक नज़र डालते हैं Reflex Action के तरीक़ाकार पर कि ये होता कैसे है। Reflex action Nervous system के जिस ख़ास रास्ते से होता है उसे हम Reflex arc कहते हैं।
ये एक Reflex arc है। Reflex arc यानी Reflex Action के दौरान इम्पल्स यानी तहरीक जिस रास्ते से गुजरती है उसे हम Reflex arc कहते हैं। फ़र्ज़ करो कि हमारे हाथ में एक सुई चुभ जाती है, एक पिन चुभ जाती है, तो ये पिन का चुभना स्टिमुलस हुआ। ये पिन स्टिमुलस है जो हमारी जिल्द में चुभ गई है। ये सुई जब हमारे जिल्द में चुभी है तो इसके, इससे होने वाले दर्द को ये जो रिसेप्टर्स हैं हमारी स्किन में, ये इसे महसूस करते हैं और उसके बाद इस दर्द का एहसास यानी इसका इम्पल्स तहरीक इस न्यूरॉन के ज़रिया, ये एक न्यूरॉन है, सेंसरी न्यूरॉन है, खबर को ले जाने वाला न्यूरॉन है, ये उसका सेल बॉडी है और ये उसका एक्सॉन है और इस तरफ उसका डेंड्रॉन है, ये डेंड्राइट्स हैं ये। तो ये खबर इस न्यूरॉन के ज़रिया जाती है स्पाइनल कॉर्ड में, स्पाइनल कॉर्ड के ग्रे मैटर से गुजरती है। दरमियानी न्यूरॉन यहाँ पर है एक, जिसे हम रिले न्यूरॉन कहते हैं, इस न्यूरॉन से गुजरती है और उसके बाद आती है मोटर न्यूरॉन में। ये एक मोटर न्यूरॉन का सेल बॉडी है और ये उसका एक्सॉन है जिसका ताल्लुक इफेक्टर मसल से है, इफेक्टर से है, इफेक्टर ऑर्गन से है। इफेक्टर ऑर्गन कुछ भी हो सकता है, मसल भी हो सकता है और ग्लैंड भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है।
तो इम्पल्स यहाँ से जाती है और दिमाग तक जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती उसे, और दिमाग तक ना जाकर वो स्पाइनल कॉर्ड से ही लौट आती है और वापस एक हुक्म यहाँ से आता है इफेक्टर ऑर्गन में, मसल्स में, इसको सुकड़ने का हुक्म आता है। और नतीजा ये होता है कि यहाँ सुई चुभती है और ये तहरीक फ़ौरन यहाँ पहुँचती है और यहाँ से फ़ौरन एक हुक्म आता है हमारे हाथ के मसल्स को सुकड़ जाने का, और नतीजे में हाथ फ़ौरन उस जगह से उड़ जाता है। इसमें बहुत कम वक्त लगता है और यही वजह है कि Reflex arc में जो Reflex action जो होता है वो बहुत तेज़ होता है, तेज़ तरीन होता है। अगर इस खबर को दिमाग तक जाना होता और दिमाग सोच समझ के फैसला करता तो काफ़ी देर लग सकती थी, इस वक्त इस दौरान काफ़ी नुकसान हो सकता था, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होता है और सुई के चुभते ही खबर फ़ौरन इस रास्ते से जाती है और इस रास्ते से वापस आती है और आकर के मसल्स को सुकड़ने का हुक्म देती है। ये जो रूट है Reflex action का, इसी को हम लोग कहते हैं Reflex arc. Reflex action के फ़ायदे। इस अमल में सोचने समझने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये अमल स्पाइनल कॉर्ड के ज़रिए अंजाम पाता है, जिसकी वजह से दिमाग पर काम का बोझ कम हो जाता है, जिससे दिमाग को दूसरे कामों को करने में आसानी हो जाती है। स्पाइनल कॉर्ड के ज़रिए होने की वजह से ये अमल काफ़ी तेज़ी से होता है। अगर दिमाग के ज़रिए होता तो सोचने में कुछ देर ज़रूर लगती और इससे काफ़ी नुकसान होने का खतरा होता। नींद की हालत में भी ये अमल हो सकता है।